आपकी दुनिया में घटती है कुछ खौफनाक घटनाएं। आपके सामने होने पर आपके जीवन के मायने बदल जाते हैं। जब तक आप इन शक्तियों से रूबरू नहीं होते तब तक आप इन्हें नहीं मानते। जिन लोगों के साथ ये डरावनी घटनाएं होती है उनकी जिंदगी खौफ से भर जाती है। आइए जानते हैं कुछ ऐसी ही सच्ची घटनाओं के बारे में। अगर आपके पास कोई सच्ची घटना है तो आप हमें भेज सकते हैं। अगर आपकी कहानी हमें पसंद आती है तो हमारे चैनल की तरफ से आपको गिफ्ट इनाम के तौर पर दी जाएगी। आइए जानते हैं सच्ची घटना के बारे में। यह कहानी है एक टीचर की, जो शहर से गांव पढ़ाने के लिए आया करता था। शहर दूर होने के कारण उसे नित्य शाम को जल्दी जाना पड़ता था। उसने सोचा कि क्यों ना मैं गांव में ही रहकर लोगों को, बच्चे को पढ़ाया करूं। उसने गांव में घर खोजना शुरू कर दिया, परंतु काफी दिन होने के बाद भी उसे घर किराए पर नहीं मिला, क्योंकि गांव में कोई भी अपना घर किराए पर नहीं लगाना चाहता है। उसने वहां गांव के मुखिया से बात की और मुखिया से कहा कि मुझे एक घर किराए पर चाहिए। मुखिया ने बहुत सोच विचार करने के बाद एक बंद घर उसके लिए खुलवा दिया और कहा कि आप इस घर में रह सकते हैं। जो टीचर था वह अपने शहर से सारा सामान लेकर आ गया और उस घर में रहने लगा। रात के समय कुछ विचित्र घटनाएं घटती थी उस घर में। सुबह जब टीचर की आंखें खुली तो देखा कि उसके जितने भी सामान हैं वह बिखरे पड़े हैं, यहाँ वहाँ फेंके हुए हैं, दरवाजे खुले हुए हैं, जो बुक्स थे वह फेंके हुए हैं। तो टीचर को लगा कि शायद कोई बच्चा शरारत कर रहा हो। उसने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया और वह वापस अपने काम के लिए चला चल पड़ा, अपने स्कूल पे पढ़ाने के लिए चल पड़ा। परंतु रात में जब वह वापस आया घर में, खाना खाने के उपरांत जब वह बेड पे सोने गया, एकाएक उसे नींद आ गई, परंतु बारह के करीब उसकी नींद खुल गई और उसे किसी के रोने की आवाज सुनाई देने लगी। वह जब उठा और देखा कि कौन रो रहा है, जब धीरे धीरे वह रोने की आवाज चिल्लाने में तब्दील होने लगी। वह चिल्लाते हुए जोरों से उसी की तरफ दौड़ती हुई दिखाई पड़ी। उसने देखा कि एक औरत के पूरे बदन में आग लगी हुई है और वो उसी की तरफ दौड़ते हुए आ रही है। वह घबराकर अपने बेड पर चढ़ गया, परंतु यह क्या, वह औरत उसके समीप उसके बेड से होते हुए उसके शरीर से बाहर निकल गई।
वह घबराकर पसीने पसीने हो गया। फिर जोरों से हंसने की आवाज आने लगी। उसके सारे सामान बिखर गए, तहस नहस हो गए। दरवाजे खुद खुल और बंद होने लगे। घबराकर वह घर से बाहर भागा। घर से बाहर भागकर रात भर कैसे भी वह स्कूल के बरामदे में बिता लिया। दूसरे दिन जब स्कूल खुली, लोग वहां आए तो उसों, उसने अपनी सारी घटना लोगों को कह सुनाई कि मेरे साथ रात में ऐसी ऐसी घटनाएं घटी, मैं क्या करूं, मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मेरे साथ ऐसी घटनाएं कैसे घट रही है। तो कुछ बच्चों ने धीरे से उस टीचर के कान में कहा कि गुरुजी, इस घर में एक औरत को उसके पति ने जिंदा जला दिया था, उसके बाद से ही ये रूम बंद है और कोई भी इस घर की तरफ नहीं जाता है और दिन में भी नहीं जाता है, आपको इस घर को छोड़ देना चाहिए। मास्टर जी उसी समय अपना बोरिया बिस्तर पैक किए और शहर की तरफ रवाना हो गए। उसके बाद किसी ने उस मास्टर को दोबारा नहीं देखा। क्या उस मास्टर के साथ घटनाएं घटी कोई नहीं समझ सका। आज भी उस रूम में बंद दरवाजे के पीछे क्या घटनाएं घट रही है कोई नहीं जानता और कोई भी उस रूम को खोलने की कोशिश नहीं करता। कहानी आपको कैसी लगी कमेंट अवश्य करिएगा। अगर आपके पास कोई कहानी है तो आप हमें अवश्य लिखकर सुनाएं, लिखकर भेजें। हम आपको अपने चैनल की तरफ से एक गिफ्ट प्रोवाइड करेंगे। तब तक के लिए हमें आज्ञा दें। धन्यवाद।